हम अपने ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ डाटा की बात को आगे बढ़ाते हैं और पिछले मॉड्यूल में हमने पहले तीन किस्म के जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन थी उन पे बात की। इस मॉड्यूल में हम जो चार से लेके सात तक लिस्टेड ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशंस हैं इनकी बात करते हैं। Box plot, pie chart, stacked bar chart और Line Graph की। अब देखिए Box Plot जो है वो किस चीज़ का नाम है। Box Plot में हम डेटा को इस एक सिलेंडर जैसी शक्ल से रिप्रेजेंट करते हैं। इसमें आप देखिए कि आपका जो ब्लॉक बना हुआ है उसके सेंटर में जो लाइन नज़र आ रही है ये बेसिकली उस डेटे का मीडियन है जो नज़र आ रहा है। डेटे का मिडल पॉइंट आप कह लीजिए कि ये जगह है। फिर इस मिडल पॉइंट से एक क्वार्टर ऊपर और एक क्वार्टर नीचे जितना डेटा था उसको हमने उस सिलेंडर के अंदर रिप्रेजेंट कर दिया है कि कितना डेटा इसके ऊपर है और कितना इसके अंदर है, यानी एक क्वार्टर ऊपर और एक क्वार्टर नीचे। जहन में आप रखिए वो जो मैंने आपको नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के वक्त एक बेल शेप कर्व दिखाया था और उसके कहा था चार हिस्से बराबर करते हैं, उसके साथ एनोलॉजी बना के रखिए। तो उसमें सेंटर पॉइंट जो था वो मीन होगा या मीडियन होगा, जो भी इनमें से है इस डेटा में वो मीडियन है, ऑर्डर डेटा था तो मीडियन है। मिडल पॉइंट से एक क्वार्टर आगे और एक क्वार्टर पीछे जितना डेटा होता है वो इस सिलेंडर के अंदर दिखाया गया है। और फिर जो आखिरी क्वार्टर में यानी आपके फर्स्ट और फोर्थ क्वार्टर में जो डेटा था उसको एक लाइन से रिप्रेजेंट किया गया और ऊपर ऐसी छोटी सी बार सी लाइन दी है। और नीचे की तरफ जो है वो इसका मतलब आपके डाटे की मिनिमम वैल्यू और ऊपर जो है वो आपके डाटे की मैक्सिमम वैल्यू के दरमियान वो एक सिंगल लाइन ड्रॉ की हुई है। और जो सबसे ऊपर सर्कल नज़र आ रहा है वो आउटलायर है जो डिस्ट्रीब्यूशन से बाहर है। तो जब आप अपने डेटा को बजाय उस बेल शेप कर्व में दिखाने के आप इस सूरत में दिखाते हैं उसी चीज़ को, तो ये उसका Box Plot कहलाता है। दूसरा जो उसमें आगे एक और रिप्रेजेंटेशन है डेटा की वो Pie Chart की सूरत में है। Pie Chart आप सब फेमिलियर होंगे, बहुत छोटी क्लासेस से हम ये पढ़ाना शुरू करते हैं। आपके डेटे में चार क्वार्टर्स थे जो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन मैंने दिखाई। आप उसको यहाँ एक सर्कल की सूरत में ड्रॉ करते हैं कि फर्स्ट क्वार्टर में जितना डाटा था उसको ब्लू कलर ज़ाहिर कर रहा है, जो सेकंड क्वार्टर वाला है उसको रेड कलर है, जो टेन परसेंट वो थर्ड क्वार्टर में था और फोर्थ क्वार्टर वाला डेटा जो है उसको पर्पल कलर से ज़ाहिर किया गया।
तो आप उन तमाम परसेंटेजेस ऑफ डाटा को जब मिला के एक सर्कल की सूरत में, और ये पाई जो होती है, ये जो पूरा चार्ट है, इसका सर्कल जो है ये हंड्रेड परसेंट डाटा को कवर करेगा। उस हंड्रेड परसेंट डाटा की डिस्ट्रीब्यूशन, तो गोया ये परसेंटेज की फॉर्म में इस्तेमाल करता है डाटे को, क्योंकि इसने डाटा कितना भी सौ लोगों का था, पचास लोगों का था, चालीस लोगों का था, ये देखता है चालीस में से कितने फर्स्ट क्वार्टर में थे तो उनकी परसेंटेज निकाल लेता है, चालीस में से कितने सेकंड क्वार्टर में है उसकी परसेंटेज निकाल लेता है, तो उन परसेंटेजेस को फिर ये एक सर्कल की सूरत में ड्रॉ कर देता है। ये Pie Chart कहलाता है। इसमें भी आप देखें सामने एक लुक में आपको नज़र आता है कि कौन सा डेटा ज़्यादा है और कौन सा सबसे कम है। इसके अलावा एक और पॉपुलर फॉर्म जो है वो ये स्टैक्ड बार्स हैं। एक तो पहले आपको आम बार चार्ट बनाया जो हिस्टोग्राम में भी थे, बार्स बने हुए थे और भी बार चार्ट आपको दिखाए थे। यहाँ पे अभी है कि वो आपके डेटा के वेरिएबल्स को वेरिएबल्स को एक बार में उनकी हंड्रेड परसेंट डिस्ट्रीब्यूशन दिखा देता है। फर्ज कर लें मेरे पास फीमेल का डाटा था किसी डाटा सेट में, फीमेल का चौदह फीमेल्स का डाटा था, तो उसने एक बार में दिखाया कि उसमें से कितनी ख़वातीन ज़ीरो से चौदह साल की हैं और कितनी ख़वातीन पंद्रह साल से ज़्यादा हैं। यानी अब दो वेरिएबल इकट्ठे जोड़ दिए मैंने, एक तो फीमेल की टोटल तादाद नज़र आ रही है और उस टोटल तादाद की डिस्ट्रीब्यूशन भी मुझे नज़र आ रही है अपनी सिलेक्टेड डिस्ट्रीब्यूशन जो थी उसके मुताबिक। मैंने सेलेक्ट ये किया था कि मुझे बताओ कि मेरे डेटा सेट में चौदह साल की उम्र तक की ख़वातीन और मर्द कितने हैं और चौदह साल से ज़्यादा उम्र के ख़वातीन और मर्द कितने हैं, और मुझे तमाम ख़वातीन का डाटा एक बार में चाहिए, तमाम मेल का डाटा एक बार में चाहिए। तो आपके वो हर सब कैटेगरी को एक लाइन में ज़ाहिर करता है। फीमेल एक सब कैटेगरी है, मेल दूसरी सब कैटेगरी है। उसने टोटल जितने मेल थे वो डाटा में नौ थे, उन नौ में से उसने बता दिया कि ज़ीरो से चौदह साल वाले कितने हैं और चौदह से ज़्यादा उम्र के कितने हैं, और दोनों को एक जगह एक लाइन में एक बार में शो कर दिया। इस तरह से जब आप रिप्रेजेंटेशन देते हैं कि आप अपने सब ग्रुप्स को एक बार पे देखना चाहते हैं, तो उस वक्त ये स्टैक्ड बार जो है ये बेहतर ऑप्शन है उस डाटा को देखने की। इसके बाद Line Graphs आते हैं। Line Graph आता है जब भी आप किसी चीज़ की प्रोग्रेशन को ओवर पीरियड देखना चाहते हैं, किसी चीज़ का ट्रेंड देखना चाहते हैं। मैं देखना चाहता हूँ कि बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट जो लाहौर है इसके मैट्रिक के रिज़ल्ट मुख्तलिफ़ सालों में कैसे पास परसेंटेज जो है वो ज़्यादा हुई कि कम हुई हर साल।
तो उस सूरत में मुझे Line Graph चाहिए। Line Graph ट्रेंड्स को देखने के लिए इस्तेमाल होते हैं और आप इसमें देख सकते हैं कि ये ग्राफ किस चीज़ का है, number of clinicians working in each clinic during one year one to four. तो ये थे जिनमें किसी एक क्लिनिक में कितने कितने लोग काम करते रहे। तो मैंने तीन क्लिनिक्स का कंपैरिजन किया। तो क्लिनिक थ्री जो है इसमें ईयर वन में दो लोग थे, क्लिनिक टू में दो से थोड़े ज़्यादा थे, वो आगे फिर उससे भी ज़्यादा नंबर था और ये सालों में वेरी करता रहा। तो आपने उन तमाम नंबर्स को लाइन से मिला दिया तो आपको इससे उसका ट्रेंड नज़र आने लगता है। सो सिंपली कहने का मतलब ये है कि Line Graph तब चूज़ कीजिएगा जब आप किसी भी वेरिएबल में किसी ट्रेंड को ज़ाहिर करना चाह रहे हैं across a longer period of time, तो आप उसके लिए सबसे बेहतर रिप्रेजेंटेशन ये Line Graphs होते हैं।